लोधा ग्रूप लेकर आये हैं तलोजा रोड पर एक नया प्रोजेक्ट जो थाने, नवी मुंबई और कल्यान के बीचों बीच होगा कोड नेम गोल्डन संड्राइज एक वेल कनेक्टेड लोकेशन पर है जहां मुंबई के किसी भी कोने से आसानी से पहुचा जा सकता है और आने वाले इंफ्रास्ट्रक्चर डिवेलपमेंट की बज़े से यहां की कनेक्टिविटी और भी बहतर होगी जल्द ही आयरोली से कटाई नाका तक एक फ्रीवे बनने जा रहा है इसके तयार होने पर आप कोड नेम गोल्टन सन्राइज से आयरोली सिर्फ आधे घंटे में पहुच जाएंगे आने वाले समय में शील फाटा जंक्शन पर एक अंडर पास और एक फ्लाइओवर का भी निर्मान होने जा रहा है जिससे ट्राफिक कंजेश्चन काफी कम हो जाएगा यही नहीं कल्यान शील रोड पर वाइडनिंग और कॉंक्रिटाइजेशन का काम शुरू हो चुका है जिससे ये एक सिक्स लेन रोड बन जाएगा इसके साथ ही एकस्पीरिया मॉल के सामने एक फ्लाइओवर का भी निर्मान होगा जिससे आपको कोड नेम गोल्डन सन्राइज तक पहुँचने के लिए डाइरेक्ट आकसिस मिलेगा यही नहीं, लोधा ग्रूप यहां एक नई सिक्स लेन सेंट्रल आवेन्यू का भी निर्मान कर रहे हैं जिसका एंट्रेंस कल्यान शील रोड पर होगा अगर आप कल्यान या फिर डोंबी बली की तरफ से आ रहे हैं तो आप इस रोड के जरिये कल्यान शील रोड से सिर्फ 10 मिनिट में कोड नेम गोल्डन सन्राइज अक पहुँच जाएंगे अंबरनात बदलापुर रोड के कॉंक्रिटाइजेशन का काम पहले ही शुरू हो चुका है और जल्द ही तरोजा रोड को भी कॉंक्रीट से बना कर दो लेन से चार लेन में एक्स्पैंड किया जाएगा इससे यहां तक का सफर और भी आराम दायक होगा आने वाली कल्यान तरोजा मेट्रो लाइन के तीन स्टेशन्स कोड नेम गोल्डन सन्राइज के काफी नजदीक होंगे यह मेट्रो लाइन आगे चलकर एक तरफ थाने भिवंडी कल्यान मेट्रो लाइन और दूसरी तरफ नवी मुंबई एरपोर्ट मेट्रो लाइन से जोड़ी जाएगी निलजे स्टेशन जो केवल 15 मिनिट की दूरी पर है कोड नेम गोल्डन सन्राइज को वेस्टर्न लाइन पर वसई सेंट्रल लाइन पर दीवा और हावर लाइन पर पनवेल जैसे की जंक्षन से जोड़ता है ऐसी सुविधाचनक कनेक्टिविटी से लोधा ग्रूप का तडोजा रोड पर ये नया प्रोजेक्ट कोड नेम गोल्डन सन्राइज रहने के लिए एक श्रेश्ट प्रोजेक्ट होगा